गर्मी के दिनों में बिजली की मांग तीजी से बढ़ने और कोईला की कमी के चलते उतपादन में कमी आने के कारण पूरे राज जिभर में ग्रामिन के साथ ही शहरी भागों में भी लोट शेडिंग तैस समझी जा रही है गर्मी के दिनों में बिजली की मांग तेजी से बढ़ने और कोईला की कमी के चलते उतपादन में कमी आने के कारण पूरी राज्य भर में ग्रामिन के साथ ही शहरी भागों में भी लोट शेडिंग तैस समझी जा रही है महावितरन की और से जानकारी दी गई है कि देश भर में फिलहाल बिजली की मांग बढ़ने से अभूत पूर्व संकट के हालात है राज्य में सभी ग्रागों को लोट शेडिंग का संकट छेलना पड़ सकता है फिर भी कम्पनी इसे टालने के लिए बिजली की विवस्था का प्रियास कर रही है साथी नागरीकों से अपील भी किया कि वे मित वैईता के साथ बिजली का उपयोग करे वरत्मान में बिजली की जितनी मांग है उससे 0,500-3,000 मेगा वाड बिजली की कमी है इसलिए जरुवत के अनुसार शहरी और ग्रामीन भागों में मरक के मांग दर्शक तत्व के अनुसार आगामी काल में लोट शेडिंग करनी पड़ेगी अब तक शहरी भागों में लोट शेडिंग नहीं की जारी थी बताया गया कि फरवरी से गर्मी बढ़ रही है ओध्योगिक और क्रशी पंपों में बिजली का उपयोग बढ़ गया है राज्य में 28,000 मेगाबार्ट से अधिक बिजली की मांग है मुंबई को चोड़का महावित्रन के कारिशेत्र में बीते वर्ष की तुलना में 4,000 मेगाबार्ट बिजली की मांग बढ़ी है बिछले पकवाडे मांग लगभग 24,800 मेगाबार्ट तक पहुची थी जो जल्दी 25,500 मेगाबार्ट तक पहुचेगी रात के समय भी 23,000 मेगाबार्ट तक बिजली का उपयोग हो रहा है कैमरा परसन राजकुमा मोहर के साथ संजेमीरे BCN News नाकपुर